नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। एक और नया ताज़ा अपडेट, लेटेस्ट न्यूज़ आप सभी pension लाभार्थियों के लिए लेकर हाजिर हो चुके हैं। जैसे कि आप नोटिफिकेशन में देख रहे हैं, वृद्धावस्था pension योजना का पैसा अक्टूबर माह की इस तारीख में लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर दिया गया है। यहाँ पर आप देख रहे हैं तीन तीन हज़ार रुपये ये pension राशि अक्टूबर माह की इस तारीख में pension धारकों को मिल चुकी है। यदि आपके परिवार में कोई ऐसे बुजुर्ग व्यक्ति हैं जिनकी pension बनी हुई है, आज की यह खबर, यह जानकारी आपके लिए ही है। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं, प्रूफ के साथ सभी जानकारी आपको दे देते हैं और इसी के साथ साथ आपको ये भी बताया जाएगा कि आप ऑनलाइन कैसे ही घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से अपना pension पेमेंट स्टेटस चेक कर सकते हैं कि आपकी pension आई या फिर अभी तक नहीं आई है। सभी जानकारी डिटेल वाइज में आपको मिलने जा रही है। देखिए दोस्तों, इस समय जो आपको यह एक ओल्ड एज यानी कि जो वृद्धावस्था pension योजना का लाभ ले रहे हैं, एक ओल्ड एज व्यक्ति का pension पेमेंट स्टेटस दिखाया जा रहा है। अब जो यहाँ पर पर्सनल इन्फॉर्मेशन होती है वह हमने पहले ही हाइड की गई है सिक्योरिटी के पर्पज़ के लिए। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन हज़ार रुपये यहाँ पर आप अमाउंट लिखी देख रहे हैं। ये पहला स्टेप है, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा और ये पांचवा, यानी कि पांच pension के स्टेप्स में ये pension राशि बैंक खाते में ट्रांसफ़र की जाती है। देख रहे हैं तीन हज़ार रुपये pension अमाउंट है। किस तारीख में ये pension मिली है तो देखिए यहाँ पर आप ये देख सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले आप तारीख देख लीजिएगा, जो क्रेडिट डेट है यानी कि बैंक खाते पहुँचने की तारीख, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सत्रह नौ दो हज़ार चौबीस, यानी कि सत्रह सितंबर दो हज़ार चौबीस को तीन हज़ार रुपये इनको ये pension राशि मिली, जो कि oldage pension लाभार्थी हैं। नीचे लिए चलते हैं, और जो pension का नया अपडेट है, pension से संबंधित लेटेस्ट न्यूज़ है, ये हम आपको अब दिखाने जा रहे हैं। अब जैसे हमने आपको कहा कि जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन होती है वे हमने पहले ही हाइड की हुई है। oldage pension योजना का आप इंफॉर्मेशन प्राप्त कर रहे हैं और तीन हज़ार रुपये यहाँ पर आप pension अमाउंट लिखी देख सकते हैं, लिखा हुआ है। यहाँ पर ये ग्यारह अक्टूबर को इनका रिक्वेस्ट एक्सेप्ट हुआ और ग्यारह अक्टूबर को वैलिड हो गया था। जो फंड स्टेटस है अप्रूव्ड बाय एजेंसी, ये ग्यारह अक्टूबर को वैलिड हो चुकी है, यानी कि पूरा हो चुका इतना कार्य। अब देखिए जो यहाँ पर ये पांचवा स्टेप है, बैंक रिसीव ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस, ये फाइल स्टेटस है। ये पहला है, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा, यानी कि पांच pension प्रक्रिया में ये पैसा बैंक खाते में ट्रांसफ़र हो जाता है। अब यहाँ पर ये क्रेडिट स्टेटस आप देख रहे हैं जिसमें पेमेंट सक्सेस लिखा है, यानी कि सफलतापूर्वक तीन हज़ार रुपये इन लाभार्थी बैंक खाते में क्रेडिट हो चुकी है। अक्टूबर की वह कौन सी तारीख है जिस तारीख से pension का लाभ मिलना शुरू हुआ, तो चलिए वह तारीख यहाँ पर हम आपको दिखा देते हैं। तीन हज़ार रुपये देखिए यहाँ पर आप अमाउंट देख रहे हैं, नीचे ले चलते हैं। अब देखिए यहाँ पर ये तो पीएमएस ट्रांजैक्शन आईडी नंबर है जो हमने हाइड किया हुआ है, यूटीआर नंबर भी हमने हाइड किया हुआ है। यहाँ पर आप बैंक ट्रांजैक्शन डेट देख सकते हैं जिसमें बारह दस दो हज़ार चौबीस लिखा हुआ है। क्रेडिट डेट में भी आप तारीख देख सकते हैं जिसमें बारह दस दो हज़ार चौबीस लिखा हुआ है, यानी कि बारह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को इन लाभार्थी के बैंक खाते में तीन हज़ार रुपये सरकार की तरफ से क्रेडिट कर दिए गए हैं। तीन हज़ार रुपये का इनको पेमेंट मिल चुका है। यहाँ पर हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य सरकार द्वारा ओल्ड एज लाभार्थी को तीन हज़ार रुपये प्रति महीना ये राज्य सरकार देती है। जी हाँ, तीन हज़ार रुपये हर महीने इन लाभार्थी के बैंक खाते में ट्रांसफ़र किए जाते हैं। तो जैसे हमने यहाँ पर आपको दिखाया था, यहाँ पर आप ये देख सकते हैं, देखिए यहाँ पर ये लिखा हुआ है, आप इसको पढ़ रहे हैं। यहाँ पर ये तारीख सत्रह नौ दो हज़ार चौबीस, यानी कि जो ये pension राशि सितंबर महीने में ट्रांसफ़र की गई थी, यानी कि सत्रह सितंबर दो हज़ार चौबीस को ये ट्रांसफ़र की गई थी अगस्त महीने की। अगस्त महीने की pension राशि ट्रांसफ़र की गई थी तीन हज़ार रुपये सितंबर महीने में, ठीक है। यहाँ पर आप तारीख देख सकते हैं, यानी कि ये जो pension राशि दी गई है अगस्त महीने की तीन हज़ार रुपये थी। अब जो सितंबर महीने की pension है वह अक्टूबर महीने में ट्रांसफ़र की गई है तीन हज़ार रुपये। किस तारीख में की गई है?
आप तारीख देख सकते हैं 12 अक्टूबर 2024 को। नहीं समझे होंगे तो चलिए समझा देते हैं। अब जैसे जनवरी महीने की pension ट्रांसफ़र की जाती है फरवरी महीने में, फरवरी महीने की pension मार्च महीने में, मार्च महीने की pension अप्रैल में, अप्रैल महीने की pension मई महीने में। अब जो मई महीने की pension होगी वह जून में ट्रांसफ़र की जाएगी, जून महीने की pension जुलाई में, जुलाई महीने की अगस्त में और अगस्त महीने की सितंबर महीने में। अब जो सितंबर महीने की pension है वह अक्टूबर महीने में सरकार ट्रांसफ़र कर रही है। इस तारीख से pension ट्रांसफ़र होना शुरू हो चुकी है। तीन हज़ार रुपये प्रति महीना ये राज्य सरकार pension देती है। अब तीन हज़ार रुपये pension किस राज्य में सरकार ट्रांसफ़र कर रही है, यहाँ पर हम आपको प्रूफ भी दिखा देते हैं। अब देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, सबसे पहले आपको समझना होगा, जैसे उत्तर प्रदेश को बोला जाता है यूपी, उत्तराखंड को बोला जाता है यूके, हिमाचल प्रदेश को बोला जाता है एचपी, जम्मू कश्मीर को बोला जाता है जेके, इसी प्रकार से हरियाणा को बोला जाता है एचआर। यहाँ पर ये एचआर आप लिखा देख सकते हैं, यानी कि हरियाणा राज्य के अधीन आने वाले जो oldage pension योजना का लाभ ले रहे हैं, वृद्धावस्था पेंशन योजना का लाभ ले रहे हैं, सरकार उनको तीन हज़ार रुपये प्रति महीना pension बैंक खाते में ट्रांसफ़र करती है। और जो ये pension राशि दी जाती है ये दी जाती है वृद्धावस्था सम्मान भत्ता योजना के अंतर्गत तीन हज़ार रुपये बैंक खाते में ट्रांसफ़र हर महीने करती है। अब जो हरियाणा राज्य के अधीन आने वाले oldage pension लाभार्थी हैं, यदि वह अपना ऑनलाइन इसी प्रकार से pension पेमेंट स्टेटस चेक करना चाहते हैं, किस प्रकार से देखा जाता है pension पेमेंट स्टेटस, वह चेक करने के लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। तो चलिए हम भी यहाँ पर ओपन कर लेते हैं। वृद्धावस्था पेंशन योजना का पैसा ऑनलाइन कैसे चेक करें, वह चेक करने के लिए सबसे पहले इस प्रकार से आपको अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है और यहाँ पर आपको लिखना है पी एफ एम एस, ये आपको लिखना है और सर्च कर देना है। अब जैसे हमने लिखकर सर्च किया, यहाँ पर लिखा आ चुका है पी एफ एम एस, इसी पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे हमने इस पर क्लिक किया, क्लिक होने के बाद सबसे पहले यहाँ पर तीन लाइन आपको नज़र आ रही होगी, ये रही तीन लाइन, इन पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे हमने इस पर क्लिक किया, अब देखिए हमने पहले ही अपने मोबाइल फ़ोन में डेस्कटॉप साइट को ओपन किया हुआ है। यदि आपके फ़ोन में ओपन नहीं है तो यहाँ पर क्लिक कीजिए और आपके फ़ोन में डेस्कटॉप साइट ओपन हो जाएगी। जैसे ओपन हो जाती है तीन लाइन आपको नज़र आएगी, इन तीन लाइन पर आपको क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद नीचे आइए और लिखा मिलेगा पेमेंट स्टेटस, ये लिखा हुआ है, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। पेमेंट स्टेटस पर क्लिक करने के बाद ये सभी ऑप्शन आपके सामने ओपन हो जाएंगे। इसमें से आपको लिखा मिलेगा डीबीटी स्टेटस ट्रैकर लिखा हुआ है, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। अब जैसे हमने इस पर क्लिक किया, हमारे सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो चुका है। अब यहाँ पर क्लिक करके आपको कैटेगरी का चुनाव करना है। अब जो आपकी कैटेगरी रहेगी वह रहेगी, देखिए यहाँ पर हम आपको दिखाते हैं, जिसमें लिखा मिलेगा आपको हरियाणा स्टेट pension स्कीम। अब यहाँ पर आप क्लिक कर दीजिए। हमने क्लिक किया और चुनाव कर लिया है। अब देखिए हम डीबीटी स्टेटस देखना चाहते हैं पेमेंट का, तो जो आपका pension का रजिस्ट्रेशन संख्या है इस बॉक्स में आप दर्ज कर दीजिए और आपकी फ़ोन की स्क्रीन पर जो ये वर्ड वेरिफिकेशन कोड दिए गए होंगे यहाँ पर आपको दर्ज करना है और यहाँ पर सर्च के आइकन पर आपको क्लिक करना है। अब जो भी आपका pension का रजिस्ट्रेशन संख्या है आपको मालूम है, इस बॉक्स में डालिए और एक कैप्चा कोड यहाँ पर डालिए और सर्च के आइकन पर क्लिक कर दीजिए। इतना करने के बाद आपके सामने इसी तरह का पेज ओपन हो जाएगा जैसे हम अभी आपको दिखा रहे थे, और इसी प्रकार से आप ऑनलाइन अपना pension पेमेंट स्टेटस देख सकते हैं पीएफएमएस की ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से। जी हाँ, ये आप घर बैठे ही बहुत ही सरल तरीके से अपना इस प्रकार से pension पेमेंट स्टेटस चेक कर सकते हैं। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और यदि जानकारी को लेकर मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।